इसमत हमारी मौझूर की है दिल्ली के मिंटो रोड पर पहले मैं आपको तस्वीरे देखा रही हूँ कि किस तरीके से कनौट प्ले से सारा पानी बहकर जो है वो धलान की तरफ जा रहा है और आप तस्वीरे देखिए मिंटो रोड ब्रिज की जी हाँ जलमगन हो चुका है मिं कंच कलर में दिख रहा है वो एक छोटा ट्रक है यह दूट का कंटेनर है जो इसमें डूब चुका है और जो पानी ही पानी आपको नज़र आ रहा है बताया जा रहा है कि इसके अंदर एक गाड़ी भी डूब चुकी है यह तस्वीरे हम आपको मिंटो रोड की दिखा रहे है जो कि पूरा बर गया है पूरा यातायाद जो है उसको स्टॉप कर दिया गया है यहां से आप कोई ट्राफिक फ्लो नहीं हो रहा है एक साइकल एक कार एक छोटा कंटेनर एक छोटा ट्रक है वो इसके अंदर फिरहाल डूबे हुए नजर आ रहे हैं कामरबसन जैपाल र है यह पूरी सड़क दर्या में तब्दील हो चुकी है जहां तक आपको नजर आ रहा है यह सड़क नहीं है बलकि पूरा पानी इस सड़क पर बना भरा हुआ है आप देखें जो गाड़ियां आ रही है वो किस मुशक्कत से आप मुश्किल से यहां से आप आ रही है क्योंक अगर देखेंगे तो फुटपाथ की जो पूरी जगह होती है उसकी लाइन से भी ऊपर पानी गया हुआ है यानि की पानी की हाइट यहां पर इसके दर बनी हुई है कि यह पूरी रोड जो आपको नजर आ रही है ऐसा लगता है कि कि किसी तालाब में किसी दरिया के पास हम खड़े हैं और यह दिल्ली में केवल चंद घंटों की बारिश के बाद हुआ है क्यामर बसंद जैपाल रावत के साथ प्रियंका कानपा न्यूज इंडिया दिल्ली इस वक्त हमारी मौझूद की है नाशनल मेडिया सेंटर के सामने राइसीना रोड है यहां आप देखें जहां मैं खड़ी हूँ मेरे घुटले से थोड़ा नीचे बस पानी रहे गया है और यह पानी जो है तीनों रोड से भर कर यहां पर इस तरीके का बना हुआ है आप देख रहे हैं जो लोग फुट पात पर भी चल रहे हैं उनके पास उनके पैरों तक भी पानी पहुचा मैं सडक पर हूँ और यहां आप देखें कि जो गाडिया आ रही है उससे अंदाजा लगेगा कि कितना पानी यहां पर भरा हुआ है आप देख रहे हैं कि मैं बिलकुल सडक पर चल रही है पर ऐसा लग रहा होगा कि मैं कहीं पानी की किसी जगह पर हूँ और यहां आप दे सामने जंतरमंतर रोड है वहां पर घुटने तक पानी भर गया है और यह स्थिती जो है केवल कुछ घंटों की बारिश के बाद देखने को मिल रही है सुबह से दिल्ली में बारिश हो रही है और उसके बाद यह हालात आप देख रहे हैं कि जो गाडिया आ रही है वो किस तर आरेश और जलमगन हो चुकी है पूरी दिल्ली तस्वीर आपको लुटियन दिल्ली की दिखा रहे है डॉक्टर राजर दिप्रसाद रोड और यहां जहां तक आपकी नजर जा रही है यह पूरी सड़क दर्या में तब्दील हो चुकी है जहां तक आपको नजर आ रहा है यह सड़क नहीं है बलकि पूरा पानी यहां इस सड़क पर बना भरा हुआ है आप देखें जो गाड़ियां आ रही है वो किस मुशक्कत से मुश्किल से यहां से आप आ रही है क्योंकि पूरे रास्ते में पानी भरावा है पीछे तक जहां तक आपको जो लाइट जलाए आप देखना शुरू करेंगे तो यहां तक जहां तक पूरी रोड खत्म हो रही है जहां से संसत साफ दिखता है वहां तक यह पूरी सड़क दरिया में तब्दील हो चुकी है पूरा पानी भर चुका है यह पूरा इलाका जो है देखें आप साइड में अगर देखेंगे फुटपाथ की जो पूरी जगह होती है उसकी लाइन से भी उपर पानी गया हुआ है यानि की पानी की हाइड यहां पर इसके दर बनी हुई है कि यह पूरी रोड जो आपको नजर आ रही है ऐसा लगता है कि किसी तालाब में किसी दरिया के पास हम खड़े हैं और यह दिल झालाब में किसी दरिया का फड़े है